राधे राधे यूट्यूब फैमिली, आप सभी का मेरे ब्लॉग में स्वागत है। आशा करते हैं आप लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अपने अपने जीवन में व्यस्त होंगे। और मैं यहाँ पर मॉर्निंग में अभी कट कर रही हूँ सब्ज़ी और मुझे बनानी है नाश्ता, जो कि अभी सुबह के छः बज रहे हैं और ये भी सो के आज उठ चुकी है और ये भी मेरे साथ बैठी हुई है। और मैं सब्ज़ी कट कर रही थी तो वो मुझसे बात की जा रही थी। तो मैं यहाँ पे बनाऊँगी आज तोड़ई तोड़ई की मतलब तोड़ई और चना मिला करके दोनों की सब्ज़ी। और तोड़ई और काला चना जो होता है उसका भी सब्ज़ी बहुत ही अच्छा लगता है खाने में। पर मैं यहाँ पे बना रही हूँ तोरई और आलू की, तोरई और चना मतलब चना दाल की सब्ज़ी अच्छे से बनाऊँगी। और मैं यहाँ पे सब्ज़ी कट कर रही हूँ और अभी मतलब बारिश भी हो रही है और धूप भी हो रही है, पता नहीं मौसम कैसा हो रखा है। तो मैं यहाँ पे आराम से सब्ज़ी फटाक से कट कर लेती और फिर मुझे मतलब इसके लिए नाश्ता बनाना है और नाश्ते मैं इसके लिए बना रही हूँ, आलू का कुछ नया रेसिपी बना रही हूँ। तो आप लोग मेरे चैनल पे बने रहिए ब्लॉग में, आप लोग को फुल वीडियो एंजॉय कीजिए। तो ये यहाँ पे कर रही है मस्ती। तो फाइनली मैंने सब्ज़ी वगैरह कट कर लिया है और इधर मैं किचन में आ गई थी। किचन में आने के बाद मैंने पानी एक साइड रख दिया है बॉयल होने के लिए और उसमें मैं आलू डाल दूँगी। आलू को बॉयल करना है और उसके बाद इधर मैं कुकर में बनाऊँगी काल वही चना और तुरई की सब्ज़ी। तो फाइनली इधर मैंने घी डाल दिया। आज मैं घी डाल के ही बनाऊँगी। तो मैंने इसमें घी डाल दिया और घी डालने के बाद फिर इसमें मैं डाल दूँगी मसाला। जो हमने मसाला में लहसुन, मिर्च और प्याज ये तीनों को पीस लिया था। थोड़ी सी मैंने जीरा भी डाला था और ब्लैक पेपर भी। तो मैं इसको अच्छे से पीस लूँगी और इसको अच्छे से मिला दूँगी। और फिर इसको अच्छे से फ्राई करने के बाद इसमें मसाला वगैरह ऐड कर दूँगी। थोड़ी सी मैंने डाल दिया धनिया, हल्दी जो होता है हमारी होममेड मसाला वो मैंने डाल दिया है। तो फाइनली हमारे मसाला हो चुके अच्छे से रेडी। और मैं यहाँ पे फटाक से इसमें मैंने सब्ज़ी वगैरह ऐड कर दिया और सब्ज़ी ऐड करने के बाद इसको मैं अच्छे से चला लूँगी। चलाने के बाद फिर इसको मैं अच्छे से तो ये देखिए मतलब मैंने इसमें तोरई वगैरह डाल दिया है और आप इस तरह से मतलब ऑयल डाल के भी बना सकते पर मैं मतलब खा मतलब काले चने मतलब घी डाल के बनाते हैं तो कुछ और ही अच्छा फ्लेवर आता है तो इसलिए मैंने थोड़ी सी घी डाल दिया है। और जिनके पास घी नहीं है तो कोई बात नहीं, वो ऑयल डाल के भी बना सकते हो। वैसे वो ऑयल डाल के ही बनता है, पर मतलब घी डाल के बनाने का मन था तो मैंने इसलिए घी डाला। बहुत ही अच्छा लगता है घी से डालने से, फ्लेवर बहुत अच्छा आता है।
तो एंड में मैंने इसमें थोड़ी सी गरम मसाला ऐड कर दिया है और इसका मैं कुकर कर दूँगी बंद ढक्कन। और पहले हमारी दोनों चीज़ें हो चुकी थी तो मैं इधर कर लूँगी आलू को फ्राई जिसको मैंने बॉईल किया था नमक डाल करके। तो इसको ना मतलब नाइन्टी परसेंट आपको पका लेना है मतलब बॉईल कर लेना है। और इसको उबालने के बाद फिर इसको जो है निकाल लेना और इसको बाद मतलब फिर इसको ऑयल में अच्छे से मतलब फ्राई करना है जब तक कि ये ब्राउन अच्छे से कलर मतलब अपना ब्राउन कलर में नहीं आ जाए। और इस तरह से क्रंची क्रंची फ्राई करना है, ये नहीं कि सॉफ्ट ही रहे, क्रंची फ्राई करना है। और इधर मैं ऑयल निकाल ली हूँ कि इसमें मतलब बहुत कम ऑयल लगता है मतलब बिना समझिए मतलब चम्मच से भी आधा चम्मच ऑयल का मात्रा पड़ता है इसमें जो मैं रेसिपी बना रही हूँ। तो मैंने इसमें ऑयल डाल दिया है और यहाँ पे मैं डाल दूँगी, मैंने इसमें गार्लिक डाल दिया और इसमें मतलब अनियन डाल दिया है और इसमें ये कैबेज डाल रही हूँ। तो तीनों को जो अच्छे से फ्राई करना है, लहसुन, प्याज और बंद गोभी को तो तीनों को अच्छे से फ्राई करना है ज़्यादा मतलब इसमें ऑयल ज़्यादा नहीं पड़ता है। तो मैं क्या बना रही हूँ आप लोग शायद समझ ही गए होंगे। तो मैंने यहाँ पे डाल दिया विनेगर, सोया सॉस और इस पर डाल दूँगी थोड़ी सी रेड चिली सॉस और एंड में डाल दूँगी थोड़ी सी ये ग्रीन चिली सॉस। ये थोड़ी सी ज़्यादा डालूँगी क्योंकि ये खट्टी खट्टी सी होती है, बहुत ही अच्छा लगता है खाने में। तो मैंने तीनों को डाल दिया, अच्छे से मैंने फ्राई कर लिया है। और इसमें थोड़ी सी मैं डाल दूँगी कॉर्नफ्लावर अच्छे से घोल करके, अच्छे से इसका बैटर बना करके। और इसको, इसमें पानी थोड़ी सी ज़्यादा डालना है क्योंकि फिर इसको अच्छे से पकाना है, थिक करना है, उसके बाद ही इसमें मैं आलू डालूँगी। तो इसको अच्छे से बॉयल होने देंगे, अच्छे से उबाल आने देंगे। तो इसमें स्वाद अनुसार सिर्फ़ नमक डाल दीजिएगा क्योंकि नमक से बहुत, नमक तो डालना ही पड़ेगा, नमक बगैर कुछ नहीं अच्छा लगता है। तो मैंने नमक डाल दिया था और इधर ये हमारी बन के हो चुकी है रेडी। तो ये मैं बना रही हूँ अपने बेटे के लिए, उसे बहुत ही अच्छा लगता है ये सब्ज़ी, जैसे मंचूरियन हो गया। तो अभी हम मैदा का उतना चीज़ नहीं दे सकते, बच्ची है तो इसलिए मैंने घर में और आलू से ही मतलब बना दिया तो बहुत ही अच्छे से वो खाई थी। और इधर हस्बैंड भी आ गए थे तो मैं उनके लिए फटाफट रोटी सेक देती हूँ और फिर उसको टिफ़िन देना है। उसको मैंने बना करके पहले मैंने उसे खिला दिया, उसके बाद ही मैं इधर हस्बैंड के लिए रोटी बनाने के लिए आ गई। जब तक मैंने उसे खिलाया, तैयार किया, तब तक वो हस्बैंड भी आ गए थे। तो मैं यहाँ पे फटाफट रोटी सेक लेती हूँ और रोटी सेकने के बाद मैं थाली लगा, जब तक उधर मेरी रोटी बन रही थी तब तक मैंने इधर थाली लगाने आ गई थी क्योंकि हस्बैंड आ गए थे तो उन्हें देना था खाना मतलब नाश्ता। तो नाश्ते में मैं बनाई थी रोटी एंड हस्बैंड के लिए वो तोरई चना की सब्ज़ी और फिर उसके बाद मैंने हस्बैंड को दे दिया था।
और इधर मैं बना रही हूँ रोटी, फटाफट मैं सेक लूँगी। तो बीच में मुझे जाना पड़ता था क्योंकि रोटी भी मतलब खा रहे थे। तो जब भी हस्बैंड मेरे खाते हैं तो वो गरम गरम ही खाते हैं, ठंडा बिल्कुल भी नहीं खाते हैं। तो जब वो आते हैं तभी मुझे रोटी वगैरह, अगर रोटी खाते हैं तो रोटी फटाक से सेक कर देनी पड़ती है। जो भी है वो खाते हैं, गर्म खाना खाते हैं, ठंडा नहीं पसंद है। तो इसलिए मैं रोटी, वैसे चावल वगैरह खा भी लेते हैं, पर रोटी उसे मतलब तुरंत का बना हुआ चाहिए। तो इसलिए मुझे रोटी जब वो आते तभी मैं रोटी सेकती हूँ। तो फाइनली मैं फटाफट रोटी सेक लेती हूँ और फिर उधर बेटी को भी मतलब तैयार वगैरह मैंने कर दिया था तो उसका लंच पैक, लंच भी देना है। तो उसके लिए वही आलू का जो मैंने ग्रेवी वाला मंचूरियन बनाया है, आलू वाला, आलू फ्राई करके जो मैंने बनाया था वो दूँगी और एक रोटी दे दूँगी, छोटी सी रोटी दे दूँगी। पता नहीं वो खाएगी कि नहीं खाएगी, पर मैं दे दूँगी। वैसे तो वो कभी नहीं, कभी खा के आती, कभी नहीं खाती, पता नहीं उसको मतलब पता नहीं क्या होता है, खाना खाना ही नहीं चाहती है। तो फाइनली हमारी तो रोटी भी बन गई है। तो मैं बना रही, आज मैं बनाऊँगी थोड़ी सी मोटी रोटी मैं अपने लिए। तो मैंने यहाँ पे बना ली फाइनली हस्बैंड के लिए, मैंने उन्हें बीच में मैं दे भी रही थी खाने के लिए। और फाइनली ये हमारे बन के हो चुके रोटी रेडी। और जो भी मेरे चैनल पर नया है, चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा ताकि मेरे वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक ज़रूर पहुँचे। तो फाइनली इधर मैं बना लूँगी फटाफट रोटी। और ये थोड़ी सी मोटी रोटी बना रही थी क्योंकि मतलब फिर एक बार गैस बंद कर दूँ तो फिर मैं दूसरे काम में लग जाऊँगी तो मैं बना नहीं पाऊँगी, फिर व्यस्त हो जाऊँगी। तो इसलिए मैंने थोड़ी सी रोटी को ना बड़ी बना ली अपने लिए। वो लोग तो खा के चले गए, मतलब चले नहीं गए हैं, अब जाएँगे। जब तक वो खा रहे हैं तो तब तक हमारी ये भी रोटी बन जाएगी, फिर वो लोग चले जाएँगे। अगर मैं गैस बंद कर दूँगी तो मुझे बनाने का मन नहीं करेगा। तो साइड में रखा हुआ है दूध का टोपिया, जो कि मैं इसमें दूध रख दी हूँ। और ये मैं अपने लिए बना रही हूँ मोटी रोटी, तो उसमें मैं थोड़ी थोड़ी करके छेद कर देती हूँ ताकि वो फूले नहीं रोटी। तो फाइनली मैंने उसमें डाल दिया एक रोटी और ये वही ग्रेवी वाला सब्जी। तो उसे मैंने टिफ़िन वगैरह दे दिया था, वो चली गई। और इधर मैं दूध बॉयल होने दे दी हूँ। जब तक हमारी दूध बॉयल होगी तब तक जो हमारा घर का मतलब इधर उधर फैला हुआ वो सब मैं क्लीन कर लूँगी। और इसी टाइम ये होता है कि जब जाते हैं ना तो मैं रिलैक्स होके काम कर लेती हूँ। पहले तो वो बहुत ज़्यादा मतलब भाग दौड़ सी पड़ी रहती है, बच्ची ये समझ नहीं पाते हैं मतलब क्या खाएगी क्या नहीं खाएगी, कंफ्यूज रहते हैं क्योंकि वो अभी बच्ची है, ये नहीं समझ पाएँगे क्या खाएगी क्या नहीं खाए खाएगी। तो इसलिए बनाने में थोड़ी सी कन्फ्यूजन होती है।
और कभी बनाते हैं तो वो अच्छे से रियली बहुत ज़्यादा अच्छे से खा लेती है, जितना कि हम समझ नहीं पाते। लेकिन कभी ऐसा होता है कि कुछ खाती ही नहीं है, इसलिए मतलब बच्चे को समझना मतलब थोड़ी सी कन्फ्यूज़न वाली बात है। तो फाइनली मैंने इस मेरा हो गया किचन क्लीनिंग और अब मैं बनाऊँगी, अब बनाऊँगी ना मैं झाड़ू वगैरह लगा लूँगी, फिर स्नान करना है और पूजा वगैरह करना। फिर मुझे जब हस्बैंड चले जाते हैं तो इस टाइम मतलब फ्री हो जाते हैं तो आराम से जो घर का काम वगैरह होता है वो सब मैं कर लेती हूँ। तो फाइनली हमारे घर की हो चुकी है सफ़ाई, झाड़ू वगैरह मैंने लगा लिया है। तो अब से चलेगी दीपावली की सफ़ाई, क्योंकि घर में भी बहुत ज़्यादा फैला हुआ है सामान वगैरह। तो दीपावली की सफ़ाई अगर अभी से नहीं करेंगे, आप लोग देख ही सकते हैं कितनी तेज़ बारिश हो रही है। जो मतलब मैंने बेडशीट वगैरह यहाँ पर टांगा हुआ है तो उससे कितनी मतलब बारिश की जो हवा आ रही इधर आ रही है, आप लोग देख ही सकते हैं। और यहाँ पे अभी बहुत तेज़ बारिश हो रही है, इतनी तेज़ हो रही है कि मतलब अंदर तक बारिश की पानी आ रही है, आप लोग देख ही सकते हैं। जबकि छज्जी वगैरह डाला हुआ है, मतलब बहुत ही आंधी तूफान वाला बारिश हो रहा है। तो फाइनली मैंने इधर झाड़ू वगैरह लगा लिया आपसे बात करते करते, और आप लोग से मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। तब तक के लिए आप लोग अपना ध्यान रखिए, टेक केयर, बाय बाय। और प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिएगा फैमिली में, दोस्तों में, परि मतलब जो नई नवली मतलब हर जगह शेयर कीजिएगा प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा। तो तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, और मिलते हैं आप लोग से नए ब्लॉग के साथ। तब तक के लिए टू फैमिली, बाय बाय। आप लोग देख ही सकते हैं किस तरह से मौसम हो रखा है।